नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RKTRADING। तारीख है दोस्तों 23 दिसंबर 2020 और यहाँ पे एक्सपायरी डे यानी कि 24 दिसंबर 2020 के लिए एक्सपायरी डे के लिए निफ्टी के फार्मा और निफ्टी के IT stock के एनालिसिस करेंगे। देखेंगे कौन सा फार्मा और कौन सा IT stock किस लेवल पर खड़ा है, कहाँ सपोर्ट और कहाँ रजिस्टेंस लेने की कोशिश कर रहा है। वीडियो और एनालिसिस पसंद आए दोस्तों जरूर लाइक कीजिए, फीडबैक दीजिए, साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए। देखिए शुरुआत करूंगा लाइव मार्केट के जो टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अजंता फार्मा, देखिए अजंता फार्मा कोशिश कर रहा है 1670 के ऊपर सस्टेन करने का, पर वो कर नहीं पा रहा है। अगर इस लेवल को ब्रेक करता है, हालांकि अब इसका ऊपर रेजिस्टेंस हो गया 1670 और उसके बाद है 1730 रुपये के आसपास का, इस रेंज में ये सस्टेन करता है। इसके सस्टेन कटेगा जब ऊपर की साइड में 1725 के ऊपर, तो एक अच्छा पोजीशन बनेगा 1750 से लेकर 1800 के लिए। लेकिन फिलहाल इसके लिए 1670 का ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है जो ये ब्रेक नहीं कर पा रहा है। जब ये ब्रेक करेगा then वो 1720 तक भी जाने की कोशिश करेगा। अरबिंदो फार्मा की बात करें तो एक अच्छा मूवमेंट दिखाया जो अरबिंदो फार्मा ने, ओपन हुआ वहां से लगभग दो अच्छा है ना, दो परसेंट लगभग ना, हाँ दो परसेंट की वहां से मूवमेंट दिखाया इसने ज़बरदस्त। कल अगर वापस से अपने हाई को अगर ये ब्रेक करे और अरबिंदो फार्मा ऊपर के लेवल को अगर ये ब्रेक करता है आठ सौ तिरानवे, चौरानवे, पंचानवे, तो एक मूवमेंट मिलेगा जो नौ सौ बीस तक भी लेके जा सकता है। बायोकॉन सारा टारगेट डन हो गया। अगर आपने मेरे कॉल से प्रॉफिट बनाया बायोकॉन में, जो कि मैंने कंटिन्यू चार सौ चालीस पे ही दे के रखा हुआ था बायोकॉन, तो आप जाके चेक कर सकते हैं, बायोकॉन में एक अच्छा मूवमेंट मिला है। तो ऊपर जितने भी इसके टारगेट थे वो टारगेट हो गए डन। अब नया पोजीशन बनेगा चार सौ नब्बे के ऊपर पाँच सौ बीस के टारगेट के लिए बायोकॉन में। कैडला की बात कर लें, कैडला चार सौ पचासी के ऊपर अगर ये निकलता है तो आपको पाँच सौ तक का एक टारगेट कैडला जरूर दिखाएगा। सिप्ला सात सौ साठ के ऊपर जब तक है कोई टेंशन नहीं है, आराम से आप भी बने रहिए। और आज देखिए इसने ज़बरदस्त मूवमेंट सिप्ला ने आपको दिखाया अप साइड में, बहुत ही ज़बरदस्त मूवमेंट और एक अच्छा ब्रेकआउट देने की कोशिश किया। तो जो टारगेट थे आठ सौ बीस वाला वो टारगेट डन हो चुका है सिप्ला में। अब सिप्ला आठ सौ तीस के ऊपर अगर ये निकलेगा तो आठ सौ पचास से लेकर सत्तर तक का टारगेट जरूर दिखाएगा। आगे बढ़ूंगा डिवीज लैब। डिवीज लैब जब तक ऊपर अड़तीस सौ पचास को ब्रेक नहीं करे कोई नया पोजीशन नहीं लगाइएगा। हालांकि अड़तीस सौ के ऊपर भी अगर ये निकलता है तो एक पोजीशन आपको उनचालीस सौ तक दे सकता है। डॉक्टर रेड्डी मूवमेंट तो है, बावन सौ पचास के ऊपर निकलते के साथ डॉक्टर रेड्डी बहुत तेज़ी से भागेगा। दो पाँच हज़ार दो सौ पचास के ऊपर अगर डॉक्टर रेड्डी निकलता है तो वह तिरपन सौ के टारगेट और तिरपन सौ पचास का देने का कोशिश करेगा। ग्लेनमार्क जब तक पाँच सौ के ऊपर, हालांकि आज की क्लोजिंग किया है चार सौ पंचानवे, लेकिन मुझे पाँच सौ, पाँच सौ पाँच ये सब के ऊपर अगर ये क्लोज करेगा तो पाँच सौ बीस तक का एक टारगेट आपको डॉक्टर रेड्डी भी, ग्लेनमार्क भी दिखाएगा। लुपिन की बात कर ले, लुपिन देखिए जब तक इस बड़े कैंडल के हाई के ऊपर नहीं निकलता है जो कि नौ सौ पंचानवे के आसपास का आता है, तब तक पोजीशन नहीं बनेगा। तो नौ सौ पंचानवे के ऊपर निकलने के बाद एक हज़ार तीस का लेवल आएगा लुपिन में। पिरामल आज ज़बरदस्त मूवमेंट आया, इसमें अच्छा खासा छः परसेंट लगभग लगभग पॉजिटिव रहा इसने। हम अप साइड के मूवमेंट चाहिए अगर तो चौदह सौ चालीस से बयालीस को फिर से ब्रेक करना पड़ेगा, देन पंद्रह सौ का टारगेट दिखाएगा पीईएल। स्ट्राइड्स फार्मा की बात कर ले, अच्छा मूवमेंट बन रहा है स्ट्राइड्स फार्मा, सात सौ सत्तर को होल्ड किया, सात सौ पैंतालीस को होल्ड किया, ये सब लेवल इसका सपोर्ट, इसके नीचे कमजोर, इसके ऊपर पॉजिटिव। ऊपर की साइड में एट हंड्रेड का राउंड नंबर का रेजिस्टेंस अगर वो ब्रेक करता है तो एट ट्वेंटी का टारगेट आपको इंट्राडे में भी दिखा सकता है। सन फार्मा में नया पोजीशन पाँच सौ नब्बे के ऊपर बनेगा छह सौ बीस के टारगेट के लिए। टोरेंट फार्मा की बात कर ले तो मूवमेंट देखिए कंटिन्यू है ना। टोरेंट फार्मा का एक पोजिशनल कॉल भी दिया था, वो भी डन हो गया टोरेंट फार्मा ने, और दोबारा से फिर एक टारगेट और भी अचीव करने जा रहा है नया कॉल। तो अट्ठाईस सौ बीस तीस के ऊपर वापस से अगर टोरेंट फार्मा निकलता है तो एक बार ये उनतीस सौ तक के टारगेट देने की कोशिश करेगा टोरेंट फार्मा। तो नज़र आप टोरेंट फार्मा पे भी जमा के रख सकते हैं दोस्तों। अगला और अंतिम स्टॉक है फार्मा में वोकड का। वोकड की बात कर ले तो देखिए ज़बरदस्त ये गैप को फील करता जा रहा है, दो बार ये फील कर चुका है, एक बार ऊपर से नीचे आते वक्त और एक बार नीचे से ऊपर जाते वक्त। तो वोकड पे नज़र रखना है आपको, अगर वोकड अप साइड में ब्रेक करता है चार सौ पंचानवे छियानवे ये सब लेवल को अगर ये ब्रेक करेगा तो एक बार ये फाइव ट्वेंटी तक के भी टारगेट दिखा सकता है वोकड। तो ये दोस्तों फार्मा स्टॉक्स पे व्यू था। आप जरा आईटी को लगाते हैं। लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए। देखिए बिरला सॉफ्ट मतलब माइंड ब्लोइंग कर गया इसने, माइंड ब्लोइंग जिसको बोलते हैं ना, बिरला सॉफ्ट फोड़ के जा रहा है बिरला सॉफ्ट। देखिए दो सौ छियासठ हो गए, कल भी बोला था मैंने कि भाई दो सौ पैंतीस के ऊपर निकलेगा तभी पोजीशन बनाइएगा, और मैंने तो आप लोगों को कब से बोल रहा है दो सौ दस के ऊपर पोजीशन लीजिए, दो सौ दस के ऊपर। देखिए क्या ज़बरदस्त रैली आया बिरला सॉफ्ट में, आज भी लगभग बारह परसेंट की रैली इसमें दिखाया है ना, ज़बरदस्त हो गया। तिहत्तर का स्टॉक दो सौ साठ हो गया। तो अगर आपने प्रॉफिट बनाया तो फीडबैक जरूर दीजिएगा मुझे। दो सौ सत्तर के ऊपर अगर ये कल वापस से अगर दो सौ सत्तर के ऊपर निकलता है तो एक बार पोजीशन तीन सौ तक जाने की कोशिश करेगा बिरला सॉफ्ट। कोफोर्ज की बात कर ले तो टारगेट डन हो गए कोफोर्ज में छब्बीस सौ पचास वाला है ना, कहा भी था कि छब्बीस सौ के ऊपर निकलेगा, छब्बीस सौ पचास का टारगेट। अब नया पोजीशन कहाँ बनेगा हमारा, हमारा पोजीशन बनेगा छब्बीस सौ पचास के ऊपर, जब वो क्लोज करेगा देन हम पोजीशन बनाएंगे इसमें सत्ताईस सौ के लिए। और कोफोर्ज के बाद एच सी एल टेक की बात कर ले तो एच सी एल टेक ने भी एक अच्छा टारगेट दिया, अपसाइड में टारगेट जो नौ सौ चालीस वो डन हो गया। मैंने इसको आठ सौ बीस के आसपास, अच्छा हाँ आठ सौ बीस पे ही बाय करवाया था और ज़बरदस्त मोमेंट इसमें मिला है आपको। अब देखिए ऊपर की साइड में ये एक थोड़ा सा कैंडल अभी गड़बड़ वाला बना रहा है, लेकिन याद रखिए जब तक ये नाइन हंड्रेड को नीचे ब्रेक नहीं करेगा टेंशन नहीं लेना है। ऊपर की साइड में नाइन फोर्टी को ब्रेक करेगा तो नाइन सेवेंटी फाइव तक जाने की कोशिश करेगा H C L take. Infosys सारे टारगेट डन हो गए, ग्यारह सौ पचपन के ऊपर दिया था वो सारे टारगेट बारह सौ पचपन के आ गया देखते देखते। प्रॉफिट बुक करिए और एंजॉय करिए, कल प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा, अभी नया पोजीशन मत बनाइएगा, मंडे को देखेंगे अब इसमें। जस्ट डायल 675 के ऊपर जब तक जस्ट डायल नहीं निकले कोई भी पोजीशन नहीं बना सकते हम लोग जस्ट डायल पे दोस्तों, तो नज़र रखेंगे जस्ट डायल पे भी, है ना। अभी हमारे लिए इसमें कोई लेबल नहीं आ रहा है जस्ट डायल में, तो नज़र रखेंगे जस्ट डायल पे। एलटीआई की बात कर लें तो 3500 के ऊपर बोला तो 3600 के टारगेट के लिए, आज का हाई 3700 का है लगभग, है ना। तो ये काम भी हमारा हो गया, जस्ट डायल में भी निकल गए हम लोग आराम से। अब 3700 के ऊपर जब क्लोज करेगा तब हम पोजीशन बनाएंगे 3800 के टारगेट के लिए एलटीआई में। एल एन टी इन्फोटेक, माइंडट्री भी एक अच्छा मूवमेंट दिया। माइंडट्री कल से ही माइंडट्री फोड़ के चल रहा है, 1480 1485 के ऊपर बाय करने बोला तो 1550 के लिए इसने 1600 का टारगेट देखते देखते माइंडट्री ने लगा दिए, ज़बरदस्त। अब नया पोजीशन 1600 के ऊपर जब ये क्लोज करेगा देन 1650 के लिए वैलिड करेगा। एम्फासिस की बात कर ले, लेकिन सारे काम खत्म हो गए, सारे टारगेट एम्फासिस के डन हो गए, है ना। अब एम्फासिस के बाद अभी एम्फासिस में कुछ नहीं करना है हम लोगों को, बस अभी वेट करेंगे जब ये 1630 के ऊपर क्लोज करेगा तब। टीसीएस यानी टाटा कंसल्टेंसी, देखिए इसने भी ज़बरदस्त मूवमेंट किया। मैंने कहा 2900 के ऊपर निकलेगा, पोजीशन लेके घर जाएंगे, क्लोजिंग होना चाहिए, क्लोजिंग हो चुका, 2950 का वेट करेंगे। टाटा इलेक्सी सारे काम खत्म, फिनिश, टारगेट कंप्लीट, 1700 1800 जो भी टारगेट था सब। अगर आपने प्रॉफिट बनाया है तो आप जरूर मेरे फीडबैक में कमेंट सेक्शन में स्टॉक का नाम बताइएगा कि आपने प्रॉफिट यहाँ पे बनाया है। नया पोजीशन बनाएंगे 1800 के ऊपर क्लोजिंग करने पर, 1850 से लेके 1900 के टारगेट के लिए। टेक महिंद्रा, इसमें भी मेरा महारथी वाले स्टॉक में था, है ना, 890 के ऊपर दिया था, देखिए 950 हो गए। तो अभी यहाँ पे हम वेट करेंगे, 960 के ऊपर क्लोज करेगा तो 1000 तक का टारगेट टेक महिंद्रा दिखा सकता है। विप्रो देखिए जबरदस्त, सारे काम फिनिश, विप्रो के ऑल टारगेट विप्रो के डन हो गए, है ना। अब नया पोजीशन बनेगा 390 के ऊपर, टारगेट 400 420 के आसपास का होगा। तो ये था निफ्टी के आईटीएफ। आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर आपने मेरे रिकमेंडेशन से प्रॉफिट बनाया, short term call, position call जो भी हो, तो आप मुझे फीडबैक में उस स्टॉक का नाम बताइए, आपके कमेंट से काफ़ी मोटिवेट होता हूँ। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।